जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपनी channel NIOS online hub में। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे बीपीएससी शिक्षक भर्ती से जुड़ी महत्वपूर्ण अपडेट। जैसा कि आपके स्क्रीन पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, नियुक्ति पत्र और स्कूल आवंटन की ऑनलाइन मिलेगी जानकारी। नवनियुक्त शिक्षकों के लिए विभाग ने किया तैयार सॉफ्टवेयर। जी हाँ दोस्तों, जो एक लाख तीस हज़ार जो शिक्षकों की भर्ती चल रही है बीपीएससी की ओर से, उसे जो है नियुक्ति पत्र और स्कूल आवंटन की जो है जानकारी जो है ऑनलाइन मिलेगी और इसके लिए जो है विभाग के तरफ से सॉफ्टवेयर भी जो है तैयार किया गया है। क्या है अपडेट, आइए इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखते हैं। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि शिक्षक भर्ती से जुड़ी जो भी अपडेट आती है आप लोग के बीच लेकर हाजिर होता हूँ। चलिए देखते हैं कि क्या कुछ अपडेट जो है निकल के आ रही है। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, ये आज के जो है अपडेट है, बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी से एक लाख सत्तर हज़ार से अधिक शिक्षकों की होने वाले शिक्षकों को नियुक्ति पद देने से लेकर विद्यालय आवंटन समेत हर जरूरी सूचना ऑनलाइन मिलेगी। ठीक है, साथ में दोस्तों आप लोग को बताना चाहता हूँ, रिजल्ट जो है आपका इसी माह जो है जारी होगा। यहाँ पर जैसा कि आप लोग को खबर है कि पहले जो है नाइन टेंथ का आएगा, उसके बाद ट्वेल्थ, उसके बाद एलेवन ट्वेल्थ का आएगा, उसके बाद जो है लास्ट में प्राइमरी का आएगा। ठीक है, तो आप लोग जो है कागजात जो है तैयार रखिए, जो भी जो है कटअप जो निर्धारित किया गया है उससे अगर आपका ज़्यादा आ रहा है, और कटअप को लेकर दोस्तों मैं जो है आप लोग का गूगल फॉर्म भराया था, उसका जो है बहुत जल्द आप लोग के सामने यानी पब्लिक पर जारी करूँगा कि क्या आखिर जो है कट ऑफ कितना जा सकता है। ठीक है, पहले इस वीडियो को देख लीजिए आप लोग। ठीक है, इसमें लिखा गया है कि आपको जो है जितनी भी जानकारी जो है ऑनलाइन जो है आपको मिलेगी। ऑनलाइन सुविधा नवनियुक्त शिक्षकों को उपलब्ध कराने के लिए शिक्षा विभाग ने एनआईसी, ठीक है, एनआईसी यानी राष्ट्रीय सूचना केंद्र की मदद से सॉफ्टवेयर और पोर्टल तैयार किया है। इससे शिक्षा विभाग, आगे लिखा है कि इससे शिक्षा विभाग किसी भी शिक्षक का सेवा इतिहास कंप्यूटर के एक क्लिक पर हासिल कर लेगा। शिक्षा विभाग के तकनीकी कोषांग के एक अधिकारी ने बताया कि बिहार लोक सेवा आयोग से प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक के खाली पदों के विरुद्ध नियुक्ति की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। आगे लिखा है कि आयोग द्वारा अभ्यर्थियों के परीक्षा फल जारी किया जाना है। इसके बाद जो है चयनित अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटन किया जाएगा। इस, आगे लिखा है कि इस इसकी शिक्षा विभाग ने तैयारी कर ली है। नवनियुक्त शिक्षकों से संबंधित हर जानकारी एक अलग सॉफ्टवेयर में दर्ज रहेगी। शैक्षणिक प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र की जांच से संबंधित जानकारी भी सॉफ्टवेयर में दर्ज की जाएगी। इसके बाद किसी भी शिक्षक से जुड़ी कोई भी नई बा, बात उसमें दर्ज होती जाएगी। इस तरह का पूरा सेवा इतिहास में रहेगा।
और यहाँ पर दोस्तों और एक अपडेट है, यहाँ पर देख लीजिए, बीएड योग्यता के आधार पर प्रशिक्षित वेतन का दावा मान्य नहीं। बीएड योग्यताधारी के आधार पर योगदान की तिथि से संबंधित शिक्षकों को प्रशिक्षण वेतन का दावा अनुमान्य नहीं होगा। प्राथमिक शिक्षा निदेशक पंकज कुमार के आदेश ने आदेश जारी किया है। न्यायालय के एक आदेश के आलोक में जारी आदेश में कहा गया है कि संबंधित वादी पंचायत प्रारंभिक शिक्षक मूल कोटि की कक्षा एक से चार में नियोजित हुए थे। मूल कोटि के पद के लिए बीएड प्रशिक्षित की अनुमान्यता सशर्त संबंधित वादियों के संवर्धन पाठ्यक्रम भी पूरा किया है। उन्हें संवर्धन पाठ्यक्रम पूर्ण करने की तिथि से प्रशिक्षण वेतनमान देय होगा। आगे लिखा है कि बीएड की उत्तीर्णता अथवा योगदान की तिथि से प्रशिक्षण वेतन नहीं मिलेगी। अब यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, एक लाख सत्तर हज़ार के पोर्टल पर जो है पोस्टिंग बीपीएससी इसी माह शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का रिजल्ट नियुक्ति के बाद शिक्षकों को सर्विस बुक भी पोर्टल पर ही जो है अपलोड किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं पोर्टल को लेकर बताया गया है कि पंद्रह अक्टूबर तक पोर्टल जो है तैयार हो जाएगा। और आयोग के द्वारा जो एग्जाम लिया गया था चौबीस से लेकर छब्बीस तक, उसका रिजल्ट जो है इसी माह जो है दिया जाएगा। आगे लिखा है कि माना जा रहा है कि पंद्रह से पच्चीस अक्टूबर के बीच रिजल्ट जारी होगा। कक्षा नौ से बारहवीं शिक्षकों के जिला स्तर काउंसलिंग के लिए के दौरान लिए गए शैक्षणिक शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक संबंधी कागजात जो है विभाग को बीपीएससी उपलब्ध करा देगा। कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षकों के कागजात भी आयोग के वेबसाइट पर अपलोड होगा। सॉरी, अपलोड यहाँ के कागजात यहाँ से कागजात मिल जाएगा। नवनियुक्त शिक्षकों को कागजात की शिक्षा विभाग अपने स्तर पर जांच के बाद नियुक्ति पत्र नियुक्ति पत्र के प्रति भी पोर्टल पर अपलोड रहेगा। इसके बाद शिक्षा विभाग नौ शिक्षकों को स्कूल आवंटन पोर्टल के माध्यम से कर देगा। नई ज्वाइनिंग के बाद कागजात जांच में देरी के कारण वेतन भुगतान में देरी जैसी कई समस्या होगी, क्योंकि इन शिक्षकों के सभी कागजात की पहले ही जांच पूरी हो जाएगी। इन शिक्षकों को पे स्केल भी इसी आवंटन से ही जनरेट हो जाएगी। स्कूल आवंटन के बाद शिक्षकों को ट्रेनिंग दी जाएगी, इसके बाद उन्हें जो है शिक्षण कार्य लिए जाएंगे। नियुक्ति होने के बाद शिक्षकों की ट्रेनिंग को, ठीक है, साधन सेविकाओं नियुक्ति प्रक्रिया भी चली रहेगी। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, इसके लिए अलग से जो है सॉफ्टवेयर जो है तैयार किया जा रहा है। और सबसे पहले जो है नौवीं से बारहवीं तक के शिक्षकों का जो है रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो है एक से पाँच शिक्षकों का रिजल्ट आएगा। इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल इतना ही। और जैसा कि आप लोग को पता है दोस्तों कि जो है बिहार सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट गई है बीएड के पक्ष में, और उसकी सुनवाई जो है नौ तारीख को होने वाली है, और जिसका जो है लिस्टेड है अब जो है अहम दिन हो जाता है। नौ तारीख को क्या कुछ होगा उसके बारे में डिटेल जो है जैसे अपडेट आएगा आप लोग को दिया जाएगा। इस अपडेट में फिलहाल इतना।